वेल्कम तो मिस्स आनज कुक्री क्लासिस आज हम बनाएंगे अर्वी की सुखिस सबजी और से स्टूनेंट से कंप्लेंट रहती है कि वह जब भी अर्वी बनाते हैं तो वह बिल्कुल भरते की तरह बन जाती है तो चलिए आज शुरू करते हैं अर्वी बनाना सबसे पहले उ मोटी अर्वी की अच्छे से बॉल होती है अगर अर्वीर लामफ उपतली है तो वह बॉल नहीं होती है और वह कितना भी बॉल करने वहार्ड ही रहेगी अर्वी गोल और more लेए इसले की लंबी और पतली अर्वी आप ना खरी दें इसके बाद इसे बॉल करना है अगर आपके 5 microwave है तो आप ये धाइसोग्राम अर्वी है इसमें आप सिर्फ 1 फोर्थ कप पानी डाले और इसे किसी भी microwave सेफ बॉल में बॉल करने के लिए धबने इस धाइसोग्राम अर्वी को बॉल करने के लिए आप करीब 8 मिनित लगाए अगर आप कुकर में बॉल कर रह और फिर बंद कर दें और थोड़ी देर स्टीम में छोड़ दें इससे ज्यादा अगर आप बॉल करेंगे तो अर्वी ओवर बॉल हो चाहिए तो चलिए इसे मैं माइक्रोवेव करते हूँ देखिए हमारे अर्वी बॉल हो गई है देखिए एक ही करवी का पीस अलग अलग और अब हम इनको मसाले में फ्राइ करेंगे यह देखिए यह बड़ा है तो मैं इसके तीन पीसे कर रहे हूँ इसके लिए हमें चाहिए नमा थनिया पौडर अमचुर पौडर चना मसाला लाल मिर्च पौडर गरम मसाला अजवाइन और हीन इसमें डालेंगे हम बन फोर टी स्पून हीन साथ ही डालेंगे बन फोर टी स्पून अजवाइन एक मिनट के लिए इसको भूलेंगे डालेंगे मसाले गैस बिल्कुल हल्की कर दे ये तो मसाले जल जाएंगे आदा चनड़ भणिया फोर टीसスपून लाल म्लेंच वनफोर टीसスपूल दरम मसाला वनफोर टीसkkूल नमत अंस्तै मसालों को अच्छे से कवर लंच पौडर पेसला आदा चम्म चना मसाला और अम्चुद पॉडर इसे एक से दो मिनिट के लिए इसी तरह फ्राइ करेंगे देखें सब अर्वी के पीसे बिल्कुल अलग अलग हैं अर्वी को इसी तरह मसाले के साथ एक से दो मिनिट भीनेंगे गेस विल्कुल स्लो है अर्वी में अजमाईन का और रीम का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और लेजे हमारी मसाला अर्वी तयार सचसे मैंने तो अर्वी खरीटे हुए इस बात का ध्यान देए अर्वी हमेशा बोल हो बोल और मोटी अर्वी हो लंबी और पत्ली अर्वी कभी ना खरीदे क्योंकि वह गलती नहीं है और वह हमेशा आपकी सद्री बिल्कुल हाड रहेगी सेकेंडली अर्वी ओवर बोल ना करें अगर आप माइक्रोवेव कर रहे हैं तो धाइसो घ्राम अर्वी को आप छे मिनट लगा सकते हैं अगर आदा किलो अर्वी है तो उसको आप आठ मिनट के लिए भी लगा सकते हैं अगर आप कुकर में बोल करें तो एक विस्तल आने के बाद उसे बंद कर दीजिए तो उससे अर्वी ओवर बोल नहीं होगी इसके अलावा जब आप मसाले डालते हैं तो मसाले आपके उसमें साथ साथ की आप उसमें कुछ खटी चीज ढालें या तो आप नीबू डालें या अमचूर डालें जिससे कि उसका स्टिक्टीनेस खतम हो जाएगा और आप उसे अच्छे से फ्राइ करें, आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो अर्वी की सबसी बहुत अच्छी बनेगी मेरी इसी तरह की और इसी टूमेक रेसिपीस के लिए आप मेरा चैनल सबस्क्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए